और अब बात करते हैं अगली खबर की बुलन शहर में हुई शर्मसार कर देने वाली घटना के बाद शाजापूर की पुलिस अलर्ट नहीं हुई है घटना के कई दिन बाद भी पुलिस अभी तक चौकस नहीं हुई है National Voice की टीम ने NH का एक बार फिर से रियालिटी चेक किया जहां आज भी लोग हाईवे पर यात्रा करने में खुद को अनसेफ महसूस कर रहे है UP के शाजापूर से गुजरने वाले NH24 पर सबसे ज्यादा वाहन लूट की घटनाए होती है साथ ही यात्रियों के साथ भी जमकर लूट पार्ट के कई मामले सामने आए है NH24 पर रात का सफर करने वाले ट्रक ड्राइवर्स की माने तो उन्हें लूट होने का सबसे ज्यादा खत्रा रहता है उनका कहना है कि चेक पोस्ट पर पुलिस नजर तो आती है लेकिन चेकिंग की बजाए पुलिस वाहनों से अवैद वसूली करते नजर आती है यह ADGLO महुदेद वरा पूरे प्रदेश में अभियान चलाया जा रहा है जिसमें सभी गजटेट आफिसर्स SSP और एडिशनल SP और CEO सभी को फिल्ड में निकलना है मेंली हाइवे पे रहना है और हम लोग इसी अभियान के तहत आज पूरे जिले में निकलना है